हत जूड़ कर अर दास गुरुजी सुन देने तू रख मन विच विश्वास ओ गुरुजी सुन देने हत जूड़ कर अर दास गुरुजी सुन देने तू रख मन विच विश्वास गुरुजी सुन देने तू रख मन विच विश्वास गुरुजी सुन देने हत जूड़ कर अर दा गुरुजी सुन देने मत जूड़ कर अर दा गुरुजी सुन देने मेरा मही मेरा प्रितम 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 प्यारा मेरा मही मेरा प्रितम प्यारा सब ना दी ओ अख्दा तारा मेरा मही मेरा प्रितम प्यारा सब ना दी ओ अख्दा तारा सबना दीयों अखता क्ना रा जिस्ते जिरते हथ गुरु ता जिस्ते सिरते हथ गुरु ता हो या उसदा पार उतारा तो रखमन विजविश्वास गुरूशी सुड़ दे तू रक्मन विच्विश्वास गुरूची सुन देने पत जूड कर अरता गुरूची सुन देने पत जूड कर अरता गुरूची सुन देने मुझा दो भगती दा जगो फुल है खिल्दा सचे गुरू दा संग है मिल्दा भगती दा जगो फुल है खिल्दा सचे गुरा दा संगता मिल्दा पूरण किर्पा हो वेजिस्ते सत्मर्ग दारस्ता दिस्ता सत्मर्ग दारस्ता दिस्ता दूरक मन विच विश्वास गुरू जी सुन देने आप जोड कर अरदा गुरू जी सुन देने बत जोड कर अरदा गुरू जी सुन देने गुरू जी सुन देने बत जोड कर अरदास गुरू जी सुन देने पत जोड कर अरदा गुरू जी सुन देने जी सुन देने बत जोड कर अरदा गुरू जी सुन देने जी सुन देने जी सुन देने श्रद्धानाल जो खुरू नुत्यावे मन माचत सगले फल पावे श्रद्धानाल जो खुरा नुत्यावे मन माचत सगले फल पावे गुरु चरणी जो सीस चुकावे काल पास बुद्य निकट न आवे काल पास बुद्य निकट न आवे तु रखमन विच्विश्वास गुरू जी सुन देने मत जोड कर अरता बुलू जी सुन देने मत जोड कर अरता बुलू जी सुन देने कर अरता बुलू जी सुन देने अंतर्या मी राखी करता सम्रत दाता जोलियां भर दा सम्रत दाता जोलिया भरदा अंतर या मी राखी करदा सम्रत दाता जोलिया भरदा सम्रत दाता जोलिया भरदा बड़े मंदर दीशों पा इतनी बड़े मदर दी शोबा एतनी जो आवे सोहे तरदा बड़े मदर दी शोबा एतनी जो आवे सोहे तरदा बुरुजी सुन देने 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 जैसे किसी ने गला चोक कर दिया हो और घर से क्या कुछ सोच के जाना और जिस समय हम स्टीज पे बैठते तो अवाज निकलती ही नहीं थी दो चार मिन्टों के बाद ही आवाज बंद हो जाना और वो पीरियड जो एक घंटे या दो घंटे का अगर कोई सतसंग हो और आपको आवाज ही ना निकले तो हम क्या करेंगे तो मन में बड़ा ही जैसे हम कहते हैं न गलानी होना या दुख होना मुझे लगा शायद अब इसके बाद शायद ही मैं कभी गापा हूँ जो डॉक्टर्स थे उन्होंने देखा लेकिन उनको भी प्राब्लम का पता नहीं लगा तो मैंने गुरु माराज की चड़नों में अरदास की हाथ जोड़कर कि गुरु जी याता अपने पूल बुला लओ या फिर जो दात आप जी ने के किर्पा से मुझे मिली है मुझे गाने की फिर दात बक्षम मैं गा सकूँ क्योंकि जब 2003 में गुरु जी के चड़नों में हम पहली बार गुरु जी ने बलाया एंपार स्टीट में तो 2003 में जिस आंटी के साथ मैं गया तो गुरु जी ने यही वचन किये कि आंटी जीनों नाल लेके आई हैं ये पिछले जनम का भी बेरागी कीर्थनिया और इस जनम में भी इसे यही दात मिली है उस समय में गुरु जी की इस बात को समझ नहीं पाया जैसे सुना और अंसुना कर दिया जैसे समझ नहीं पाया गुरु जी की इस बात को कि गुरु जी तो इस जनम की तो क्या पिछले कई जनमों की गुरु जानते हैं जन्मों जन्मांत्रों की गुरू जी को सब कुछ पता है हम गुरू से क्या छुपा सकते है जैसे बच्चा सोचता है मैं माँ से कुछ छुपा लूँगा पर छुपा नहीं पाता कितनी कोशिश करता है माँ ढोड़ी लेती है माँ पकड़ी लेती है ना उसको तो गुरु जी के चैड़नों में जब प्रात्ना की तो गुरु साहिव ने उस अरदास को सुना और मुझे दुबारा गला बक्षा ये दात बक्षी कि मैं गुरु जी के सरसंग में गा सकूँ और केवल गाही ना सकूँ गुरु जी ने ये भी और किरपा की कि गुरु जी के लिए मैं लिख भी सको जो गुरु जी लिखवा रहे हैं ये गुरु जी ऐसे रात को अचानक नीन खुल जानी दो बजे तीन बजे और गुरु जी भजन भेज देते हैं और मैं उसी समय अपने फोन पे ही जो नोट बुक होती है उस पे ही टाइप कर लेता हूँ कि कहीं सुभा मैं भूल ना जाओ इन शब्दों को तो ऐसा ऐसा गुरु जी की कला किरपा हो रही है किरपा करते हो जोलियां भरते हो खुश नसीब है कि पाया आपको गुरु जी हम बहुत खुश नसीब है हम सभी कि हमें गुरु जी जैसे रब रूप गुरु जी मिले है सो किरपा करते हो जोलियां भरते हो